हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस प्रकार भारत अपने देश में ही नहीं अपितु विदेशी धरती पर भी चाइना को आर्थिक तौर पर पटखनी दे रहा है। तो दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो को आप लोग पूरा अवश्य देखें, क्योंकि जब आप लोग इसको पूरा देखेंगे तभी आप लोगों को एक एक चीज़ पूर्णतया समझ में आएगी। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हाल के दिनों में भारत और भूमाफिया चीन के बीच लद्दाख के border एरियाज़ में टेंशन चल रही थी। हालांकि युद्ध जैसी स्थितियों से उबरते हुए इनमें कुछ सुधार देखने को मिल रहा है, लेकिन चीन जैसे धोखेबाज देश पर इतनी जल्दी विश्वास नहीं किया जा सकता, क्योंकि उसकी पीठ में छुरा घोंपने की आदत गई नहीं है। अगर भारत को सही मायनों में चीन को धूल चटानी है तो सबसे पहले उसकी अर्थव्यवस्था पर चोट करने की ज़रूरत है। अगर भारत ने उसकी अर्थव्यवस्था पर चोट करना शुरू कर दिया तो उसको घुटनों पर लाने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी और उसकी शुरुआत भारत सरकार कर चुकी है। भारत सरकार ने अभी हाल ही के दिनों में उनसठ chinese apps को बैन करके और चाइनीज़ कंपनियों को विभिन्न क्षेत्रों में मिले ठेकों को रद्द करके चाइना को आर्थिक तौर पर घेरना शुरू कर दिया है। दोस्तों, चाइना की छटपटाहट को आप chinese media चैनल्स, उनके न्यूज़पेपर्स और उनके राजनेताओं के बयानों में देख सकते हैं। दोस्तों, भारत में कुछ नमक हराम और देशद्रोही प्रकृति के लोग भी रहते हैं जो कहते हैं chinese apps को बैन करके भारत चाइना का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। तो दोस्तों, ऐसे मूर्ख प्रवृत्ति वाले लोगों को हम पढ़े लिखे अनपढ़ कह सकते हैं, जिनको बस अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना आता है। ऐसे लोगों को देश से कोई फ़ायदा नहीं है होने वाला है, इनसे सावधान रहने की ज़रूरत है। दोस्तों, भारत और चीन के बीच border एरियाज़ में ही नहीं बल्कि विदेशी धरती पर भी व्यापारिक युद्ध शुरू हो चुका है। इसका प्रमुख उदाहरण अफ्रीका और लैटिन अमेरिकी देशों में देखा जा सकता है। दोस्तों, चलिए सबसे पहले हम अफ्रीका के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, चाइना पिछले कुछ समय से अफ्रीकी देशों में निवेश करके, कर्ज देकर और भी कई अनैतिक तरीकों से व्यापार कर रहा था, लेकिन भारत की ऑटोमोबाइल कंपनीज, जिनमें TVS और Bajaj शामिल हैं, इन दोनों कंपनीज ने अफ्रीका के chinese autobobile कंपनियों को बहुत अच्छी चुनौती दी है। दोस्तों, इन दोनों देसी कंपनियों ने अपनी उच्च गुणवत्ता और किफ़ायती दामों के दम पर अफ्रीकी मार्केट के ऑटोमोबाइल सेक्टर में टू व्हीलर सेगमेंट में बहुत तेज़ी से कब्जा करना शुरू कर दिया है। दोस्तों, भारतीय ब्रांड्स का उदय इस प्रकार से हुआ है कि अफ्रीकी बाज़ार में एक दशक पहले चीनी कंपनियों की संख्या पहले 200 से अधिक थी, जो अब घटकर 40 से कम हो गई है।
दोस्तों, एक दशक पहले चाइनीज़ अफ्रीकी बाज़ार के ऑटोमोबाइल सेक्टर का पंचानवे से सौ फ़ीसदी हिस्सा रखते थे, वो अब घटकर भारत के समान ही हिस्सेदारी पर आ गए हैं, अर्थात दोनों की हिस्सेदारी समान हो गई है। तो अगर इसी प्रकार चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब चाइना को अफ्रीका से अपना बोरिया बिस्तर समेटना पड़ जाएगा। दोस्तों, चलिए अब हम लैटिन अमेरिकी देशों और अफ्रीका के देशों में राष्ट्रवादी आनंद महिंद्रा की कंपनी Mahindra एंड महिंद्रा दोनों जगह पर चाइनीज़ कंपनियों को बहुत कड़ी प्रतिस्पर्धा देना शुरू कर दिया है। दोस्तों, जैसे जैसे अफ्रीकन और साउथ अमेरिकन देशों की अर्थव्यवस्थाओं ने बढ़ना शुरू किया है तो वहाँ पर कृषि क्षेत्र में मशीनों का अत्यधिक उपयोग शुरू हो गया है। इनमें ट्रैक्टर सबसे महत्वपूर्ण है, जिसका उपयोग कृषि क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में किया जा रहा है। दोस्तों, चाइनीज़ कंपनियों का बोलबाला इन दोनों स्थानों पर बहुत ही ज़्यादा था, लेकिन महिंद्रा की एंट्री ने चाइनीज़ कंपनियों के पैर उखाड़ने शुरू कर दिए हैं, जिसकी चटपटाहट उनके मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स ने भी जाहिर की है। दोस्तों, जाम्बिया में कृषि मशीनरी के बाज़ार पर भारत की हिस्सेदारी पंद्रह प्रतिशत है, जो कि लगातार बढ़ रही है और वो आने वाले समय में वह चाइनीज़ हिस्सेदारी के बराबर पर आ जाएगी। दोस्तों, इसमें ट्रैक्टर सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहा है, क्योंकि भारतीय कंपनी महिंद्रा के द्वारा बनाए गए ट्रैक्टर अत्यधिक उच्च श्रेणी के मजबूत, टिकाऊ और किफ़ायती होते हैं, जिनका मुकाबला चाइनीज़ नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों, अफ्रीकी बाज़ार में भारतीय कृषि उपकरणों की मांग लगातार बढ़ रही है, जो अत्यधिक महत्वपूर्ण संकेत हैं। दोस्तों, भारतीय कंपनी महिंद्रा अफ्रीका में एक विश्वसनीय ब्रांड बन चुका है। दोस्तों, ऐसा ही हाल लैटिन अमेरिकी देशों में भी है, जहां मेक्सिको, ब्राज़ील, अर्जेंटीना और चिली के बाज़ारों में महिंद्रा के ट्रैक्टरों ने अपनी अमिट छाप छोड़ी है। तो दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर इसके बारे में कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर भेजें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।